हेलो एवरीवन, मैं Kritika Pandey and welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बात करने वाले हैं Tally ERP 9 में bills of material with GST. Bills of materials मैंने आपको Tally ERP 9 में पढ़ाया है, पर तब मैंने आपको विद GST नहीं बताया था, तो इस ट्यूटोरियल में हम लोग विद GST जानेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं कि Tally ERP 9 और टैली प्राइम पर काफी सारे वीडियोस हमारे आ चुके हैं, उनको देखने के लिए आप हमारे चैनल की Tally ERP 9 और टैली प्राइम प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ट्यूटोरियल और सबसे पहले जान लेते हैं कि bills of materials होता क्या है, जिसे शॉर्टकट में BOM भी कहा जाता है। तो bills of material एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें एक मैन्युफैक्चरर अपना कोई raw material purchase करके कोई अपना प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करता है या फिर कोई प्रोडक्ट अपना असेंबल करता है, then उसके बाद में उसकी वो ओरिजिनल कॉस्ट जानता है कि हमारा कितना खर्चा आया, फिर उसे सेल करता है और उसका प्रॉफिट और लॉस जानता है। मैं आपको समझाती हूँ ये होता क्या है। जैसे अगर आप किसी फैक्ट्री में काम कर रहे हो, किसी मैन्युफैक्चरर कंपनी में अगर आप काम कर रहे हो और मान लिया वहां पर कंप्यूटर असेंबल किए जाते हैं, कंप्यूटर वहां पे असेंबल किए जाते हैं, तो कंप्यूटर असेंबल करने के लिए आपकी कंपनी वाले पहले बाहर से raw material purchase करेंगे, फिर उन raw material से आपकी कंपनी में प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर या फिर असेंबल किया जाएगा। असेंबल करने के बाद में आप उसकी, अ, कॉस्ट जानेंगे कि एक सिस्टम बनाने में हमारा कितना खर्चा आया, लेबर चार्ज, इलेक्ट्रिसिटी बिल, सारी चीजें जोड़ के। उसके बाद अब उन्हें आप सेल करेंगे, फिर आप उसका प्रॉफिट और लॉस जानेंगे। तो यह पूरा प्रोसेस होता है bills of materials और इसको हम पढ़ेंगे विद GST कि GST के साथ में bills of material कैसे यूज करते हैं। आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी तीनों GST को हम इसमें कवर करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का ट्यूटोरियल। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपनी एक नई कंपनी क्रिएट कर लेंगे, फिर हम आपको स्टार्टिंग से उसमें पूरा प्रोसेस बताते हैं। तो कंपनी क्रिएट करने के लिए हम आएंगे ऑल्ट प्लस एफ थ्री और वहां से जाएंगे क्रिएट कंपनी पर। यहाँ से अपनी कंपनी का नाम दे देंगे BOM विद GST. इसे हम फाइनेंशियल ईयर वगैरह चेक करके स्टेट यहाँ पर दे देंगे उत्तर प्रदेश और फिर हम इसे सारी डिटेल्स एंटर करके सेव कर देंगे। कंपनी क्रिएट करने के बाद में अब हमें सबसे पहले इनेबल करना होगा GST और हम पहले सारा प्रोसेस GST का ही कर लेते हैं। उससे पहले हम अपनी ये जो दूसरी कंपनी ओपन है उसे हम बंद कर देते हैं ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। अब हम यहाँ से पहले GST को इनेबल करेंगे तो F11 press करके हम जाएंगे स्टेटरी एंड टैक्सेशन पर। इसके बाद में हम enable goods and service tax को यस करेंगे, फिर सेट अल्टर GST details को भी यस करेंगे। इसके बाद यहाँ से अब हम सारी अपनी GST की डिटेल दे देंगे। GST पे मैंने पहले ट्यूटोरियल लाया है कि GST कैसे यूज किया जाता है, कितने तरीके का है और कौन-कौन से रेट किस किस आइटम पर लगते हैं, ये सारी चीजें मैंने आपको पहले डिटेल बताई है, तो आप वो वीडियो पहले जरूर देख लें। GST एप्लीकेबल फॉर्म में दे देंगे 1 अप्रैल 2024। GST का नंबर हम यहाँ से दे देंगे। मैंने आपको पहले ये सारी चीजें कई बार बताई हुई हैं कि GST का नंबर कैसे होता है, क्या प्रोसेस होता है पूरा, तो आप वो हमारे वीडियो जरूर देख लें। इसके बाद मंथली लेंगे, फिर एंटर करते हुए आएंगे एप्लीकेबल फॉर 1 अप्रैल 2024 और इसे कंट्रोल ए करते हुए सेव कर देंगे।
इसके बाद इसे भी हम कंट्रोल ए से सेव कर देंगे। तो GST हमारा इनेबल हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि हम साथ ही साथ अपना BOM मतलब bills of materials को भी इनेबल कर लेते हैं ताकि हमारे सारे प्रोसेस एक साथ होते चले। तो bill of material को इनेबल करने के लिए आपको प्रेस करना है गेटवे ऑफ Tally वाली स्क्रीन से F12। F12 से आप कॉन्फ़िगरेशन पर आएंगे, यहाँ से आपको third option acts slash inventory info इस पर आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद में आपको बिल्कुल लास्ट सेकेंड जो ऑप्शन मिलेगा enable component details bills of material, इसको आपको, अ, वाई प्रेस करते हुए एस कर लेना है। एस करने के बाद आप इसे भी सेव कर लीजिए। दोनों चीजें हमारी इनेबल हो चुकी हैं। इसके साथ ही साथ हमारी भी कंपनी का जो फाइनेंशियल ईयर है ना, अभी तो वही चीज सही नहीं है, तो पहले हम इसे सही कर लेते हैं। 1 अप्रैल 24 से 31 मार्च 25। इतना करने के बाद अब हम क्रिएट कर लेते हैं अपने पहले लेजर्स। तो लेजर हम लोग क्रिएट करेंगे, वैसे तो हम बाद में भी क्रिएट कर सकते थे, लेकिन अब GST भी साथ में है तो सब पहले क्रिएट कर लेते ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो आईजीएसटी बनाएंगे, ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा, GST में जाएगा और इंटीग्रेटेड टैक्स, और इसे आपको सेव कर देना है। दूसरा बनाना है हमें CGST, duties and taxes, GST और, अ, सेंट्रल टैक्स, और इसे भी सेव कर देना है। और अगला बनाना है हमें SGST, duties and taxes, GST, state tax और सेव। तीनों GST के बन चुके हैं। अब हम raw material जिनसे परचेज करेंगे, एक हमने अपनी हम पहले वो लेजर क्रिएट कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर बनाएंगे एबीसी इलेक्ट्रॉनिक्स, क्रेडिटर हैं वो हमारे लिए, ये पहचानने के लिए सीआर लिख लेंगे और यहाँ से सन्ड्री क्रेडिटर इनका, अ, अंडर ग्रुप रखेंगे और इसे भी हम लोग सेव कर लेंगे जिनसे हम raw material purchase करेंगे। अब एक अपना हम कस्टमर भी बना देते हैं ताकि हम उन्हें कोई सामान हम उन्हें सेव कर पाए। तो हम यहाँ से बना लेंगे एक्स वाई जेड इलेक्ट्रॉनिक्स, जिन्हें हम सामान अपना क्या करेंगे, सेल करेंगे। इनके आगे हम डीआर लगा देते हैं ताकि हमें इसमें भी पहचान रहे, आगे चल के हम एबीसी और एक्स वाई जेड में कंफ्यूजन ना हो। में सन्ड्री डेटर्स रखते हुए इन्हें भी हम सेव कर लेंगे और हम यहाँ से अपनी लेजर बना लेते हैं गुड्स परचेज की, ठीक है, जिसका अंडर ग्रुप रहेगा परचेज अकाउंट, और ध्यान से इसमें आपको GST एप्लीकेबल ये जरूर करना है। इसके बाद में टाइप ऑफ सप्लाई में आप गुड्स लेंगे और ऐसे आप सेव कर देंगे। एक और लेजर हम अपना यहाँ से क्रिएट करेंगे गुड्स सेल्स का, जिसका अंडर ग्रुप रहेगा सेल्स अकाउंट्स। आपको GST एप्लीकेबल रखना है, टाइप ऑफ सर्विसेज में गुड्स रखना है और इसे भी सेव कर देना है। लेजर हमारे क्रिएट हो चुके हैं, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं आगे का प्रोसेस हमें क्या करना है। तो देखिए हमारे पास यहाँ पर है एक क्या raw material, अ, का पूरा हमारे पास एक असाइनमेंट है। हम लोग क्या करेंगे, मान लिया हमारी कंपनी में क्या काम होता है, कंप्यूटर असेंबलिंग का काम होता है, ठीक है। अब हम कंप्यूटर असेंबलिंग करने के लिए raw material purchase करेंगे जिसपे 18% GST, इलेक्ट्रॉनिक पर 18% GST लगता है, जो कि हमें उन्हें देना पड़ेगा। तो हम पहले raw material purchase कर रहे हैं। क्या क्या परचेज कर रहे हैं कंप्यूटर बनाने के लिए, motherboard, CPU, cabinet, RAM, SATA cable, hard disk, ठीक है। मदरबोर्ड पर सबके प्राइस लिखे हुए हैं, मदरबोर्ड 50 क्वांटिटी, सीपीयू 50, कैबिनेट 50, रैम 100, साटा केबल 100 और हार्ड डिस्क भी आपके 50।
ठीक है, अब इससे हमें ये आइडिया तो हमें लग रहा है कि हम टोटल 50 कंप्यूटर असेंबल करने का सामान खरीद रहे हैं। कितना, कितने का सामान खरीद रहे हैं? 50 का। ये कैसे पता चला? क्योंकि एक कंप्यूटर में एक ही तो मदरबोर्ड यूज होता है, एक ही सीपीयू, एक ही कैबिनेट, रैम दो भी यूज कर सकते हैं, साटा केबल भी दो और हार्ड डिस्क भी एक ही यूज होती है। ठीक है, तो ये इन चीजों को छोड़ भी दो तब भी सीपीयू तो एक ही यूज होना है ना। तो इसीलिए हमें ये आइडिया लग गया कि ये 50 कंप्यूटर असेंबल करने का हम सामान परचेज कर रहे हैं। तो अब हम चलेंगे सामान परचेज करने पर। ठीक है, तो सामान परचेज करने के लिए हमें वापस आना है अपनी Tally पर, और आप जानते हैं कि अब हमें यहाँ से करनी होगी वाउचर एंट्री। तो हम जाएँगे इन्वेंट्री वाउचर्स पर, यहाँ से 9 प्रेस करेंगे, अपनी डेट चूज कर लेंगे 1 जून की, एंटर करते हुए सप्लायर का इनवॉइस नंबर दे देंगे। मान लिया उसका इनवॉइस नंबर है S dash one zero one. Enter किया 1 जून। पार्टी अकाउंट नेम में किससे खरीद रहे हैं? एबीसी इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिटर से। एंटर करते हुए आएँगे, परचेज लेजर में गुड्स परचेज लेंगे। अब यहाँ से स्टॉक आइटम अपने क्रिएट करेंगे, इसलिए लेजर पहले क्रिएट कर लिए तो आसानी से हमारा ये काम हो गया। स्टॉक आइटम अब हम डायरेक्ट सारे परचेज करेंगे, चाहते तो हम इन्हें पहले से परचेज कर सकते थे, पर इन्हें अब हम डायरेक्ट ही परचेज कर लेंगे, सारी क्रिएट कर लेंगे। ठीक है, परचेज नहीं क्रिएट। तो अब हम मदरबोर्ड सबसे पहला बनाएँगे। ऑल्ट के साथ सी प्रेस करते हुए पहला बना लेते हैं मदरबोर्ड। एंटर करते हुए नीचे आएँगे, अंडर में इसका देना होगा अब हमें ग्रुप। देखिए ग्रुप देने में अब हमें इसके साथ में GST भी देना है, तो एक काम करते हैं कि सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम ही हैं, सब में अलग अलग 18-18% GST रेट फिल करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा, तो इनसे ग्रुप बना लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक के नाम से और उसमें 18% GST दे देंगे। फिर ये ग्रुप जब इन सारे आइटम में सेलेक्ट करेंगे तो सब में वो रेट अपने आप फिल होता जाएगा। ये मैंने आपको GST के काफी सारे ट्यूटोरियल में ये सारी चीजें मैंने आपको बताई हुई हैं। तो अंडर में ऑल्ट प्लस सी प्रेस करते हुए यहाँ पर ग्रुप बना लेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स का। ठीक है, एंटर करेंगे, इसे ऐसा रखेंगे, उसके बाद should quantities of item be added को यस करेंगे, सेट अल्टर GST डिटेल को यस करेंगे। इसके बाद यहाँ से हम करेंगे टैक्सेबल और GST का रेट दे देंगे 12%, सॉरी 18%, और इसे हम सेव कर देंगे। तो GST का रेट हमने दे दिया मदरबोर्ड में। अब हम यूनिट भी क्रिएट कर लेते हैं पीस के नाम से और इसे भी सेव कर देंगे। ठीक है, अब ये सेट कंपोनेंट्स BOM को अभी नो रखेंगे, अभी इसे आप यस नहीं करेंगे, बस आपको इतना करते हुए एंटर करते हुए सेव कर देना है। तो GST का रेट हमने दे दिया था अपने स्टॉक ग्रुप में। क्वांटिटी इसकी देख लेते हैं 50 और प्राइस है 3500, तो यहाँ से क्वांटिटी देंगे 50 और प्राइस है 3500। एंटर करते हुए नीचे आएँगे, अगला क्रिएट करेंगे सीपीयू। ठीक है, सीपीयू का से अब हम सीपीयू में भी अंडर इलेक्ट्रॉनिक आइटम लेंगे ताकि हमारा वो 18% GST रेट इधर आ जाए। अगर हम किसी एक स्टॉक ग्रुप में अगर GST रेट नहीं देते तो बार बार हमें यहाँ से GST के रेट यहाँ से देने पड़ते, set alter GST rate details में हमें यहाँ से बार बार देने पड़ते। तो ये देने की बजाय हमने पहले ही उधर से दे दिया है, तो अब इसे हम कंट्रोल ए से इसे भी सेव कर देंगे।
ठीक है, इसका रेट क्या था? 1350, क्वांटिटी थी 50, तो क्वांटिटी है 50, रेट है 1350। अगला दूसरा क्रिएट कर लेते हैं, ऑल्ट प्लस सी से कैबिनेट, कैबिनेट इसका भी अंडर ग्रुप इलेक्ट्रॉनिक पीस और इसे भी कंट्रोल ए से सेव कर देंगे। कैबिनेट हमने परचेज किए हैं 50, रेट है इनका 1200, एंटर करते हुए नीचे आएँगे। अब अगला क्रिएट कर लेंगे रैम, ठीक है, तो यहाँ से हम क्रिएट कर रहे हैं ऑल्ट प्लस सी के साथ प्रेस करते हुए हम यहाँ से alt plus C RAM enter करते हुए नीचे आएँगे, इलेक्ट्रॉनिक्स पीस और इसे भी सेव कर देंगे। रैम हम परचेज कर रहे हैं 100 शायद, हाँ, इसका रेट है 1450। एंटर करते हुए नीचे आएँगे। अब हम यहाँ से अगला क्रिएट कर लेंगे साटा केबल, ठीक है, इसका भी हम रखेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स पीस और इसे भी सेव कर देंगे। साटा केबल हम परचेज कर रहे हैं हंड्रेड, सॉरी हंड्रेड, इसका रेट है एटी रुपीज पर केबल। और अगला एक और हम क्रिएट कर लेते हैं अपना हार्ड डिस्क, ठीक है, एंटर करते हुए नीचे आएँगे अंडर में इलेक्ट्रॉनिक्स और यहाँ से पीस और इसे भी सेव कर देंगे। तो ये हम परचेज कर रहे हैं 50 और इसका रेट है 3000, आप इधर से चेक कर लीजिएगा, ठीक है। इतना सब परचेज करने के बाद अब हमें, हम पे लगेगा GST. हम मान लिया ये सा, सामान जो है ये हमने बाहर से परचेज किया, हम उत्तर प्रदेश के हैं और हमने सामान परचेज किया है दिल्ली से, तो ऐसे में हम पर लगेगा अब आईजीएसटी। मैंने आपको पहले भी बताया है काफी सारे वीडियोस में कि जब हम इंटर स्टेट कुछ परचेज या सेल करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, तो उस पर आईजीएसटी लगता है। मतलब अपने स्टेट से बाहर कहीं भी जब हम कुछ परचेज या सेल करते हैं तो उस पर आईजीएसटी लगता है। और अपने स्टेट के अंदर दो टैक्सेस लगते हैं, एक सीजीएसटी और एक एसजीएसटी। तो हम एंटर करते हुए एक बार फिर एंटर करेंगे और टोटल के नीचे आ जाएँगे। अब हम यहाँ से आईजीएसटी वाला लेजर चूज करेंगे और आईजीएसटी यहाँ पर ब्लैंक आया है। इसका मतलब ये है कि जो हमने ये भी इलेक्ट्रॉनिक की जब हमने लेजर क्रिएट की थी तब हमने इनका स्टेट चेंज नहीं किया था। अगर इनका स्टेट हमने उत्तर प्रदेश ही रखा है तो उस पर, पर सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, उस पर आईजीएसटी नहीं कटेगा। तो एक बार इनका हम स्टेट चेंज कर लेते हैं। इसके लिए हम वापस से लेजर पर आएँगे और यही से अल्टर करने के लिए कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करेंगे और हम देख रहे हैं इनका स्टेट अभी ऑलरेडी उत्तर प्रदेश है, तो इसका इनका स्टेट अब हम कर देंगे दिल्ली और इसे हम कंट्रोल ए से सेव कर देंगे। जैसे हम एंटर करते हुए नीचे आएँगे, वापस हम सारी चीजें अपनी एक बार एंटर करते हुए अपडेट कर लेते हैं। इतना करते ही आप देखेंगे कि आपका आईजीएसटी कट गया है, एक लाख आठ हजार नौ सौ नब्बे आपका टोटल आईजीएसटी कटा है। टोटल अमाउंट था छह लाख पांच हजार पांच सौ, जिस पर एक लाख एक आठ हजार नौ सौ नब्बे रुपए आपका आईजीएसटी भी लगा है। इसे अब हम एंटर करते हुए सेव कर लेंगे। बस आपको ध्यान रहे कि जब भी आप लेजर क्रिएट कर रहे हो, अगर आपको पहले से पता है कि हम कोई इंटर स्टेट ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आप पहले से उसका स्टेट जरूर चूज कर लें। इसके बाद में अब हमें क्या करना है कि अब हम चेक करेंगे सबसे पहले अपनी करंट एसेट्स। इसके लिए अब हम बैलेंस शीट पर जाएँगे और आप देखेंगे करंट एसेट में आपको छह लाख पांच हजार पांच सौ की आपकी एसेट दिख रही है। एंटर करोगे तो आपको यहाँ से क्लोजिंग स्टॉक दिखेगा आपका, क्योंकि अभी हम, हमारे पास यही सब सामान है, अभी ना हमने इसमें से कुछ कम किया है ना ज्यादा। और एंटर करोगे तो आपका दिखेगा इलेक्ट्रॉनिक्स आपने 400 पीस परचेज किया, और एंटर करोगे तो आपका जो भी अभी आपने स्टॉक परचेज किया है वो दिख रहा है।
ठीक है, इतना करने के बाद में अब हमें क्या करना होता है, एक हमें वाउचर क्रिएट करना होता है मैन्युफैक्चरिंग का। ठीक है, तो वाउचर क्रिएट करने के लिए हमें जाना है अपना अकाउंट्स इन्फो पर। ठीक, और यहाँ से अब आपको जाना है वाउचर टाइप पर। वाउचर टाइप में हम चलिए यहाँ पर एक अपना वाउचर क्रिएट करते हैं मैन्युफैक्चर। ठीक है, मैन्युफैक्चर का अब हम वाउचर क्रिएट करेंगे, एंटर करते हुए नीचे आएंगे, सिलेक्ट टाइप ऑफ वाउचर में हम लेंगे स्टॉक जर्नल और एंटर करते हुए नीचे आएंगे, use as a manufacturing journal में हम इसको यस कर देंगे और इसे कंट्रोल ए से सेव कर देंगे। अब ये किस लिए हमने किया है कि देखिए क्या हुआ कि मान लिया एक तारीख को हमने अपना सब raw material परचेज किया था, दो तारीख तक हमने मान लिया कि 50 में से 25 कंप्यूटर हमने अपने असेंबल कर लिए हैं। जो हमने कंप्यूटर असेंबल कर लिए हैं अब हम उनकी करेंगे Tally में एंट्री, क्योंकि एक दिन में 50 में से मान लिया 20 या जितने भी 25 कंप्यूटर हमने अपने असेंबल कर लिए थे। पर कंप्यूटर असेंबल करने के लिए मैं अब आप, अभी भी आपको एक चीज और बताऊं कि अभी हमने raw material परचेज किया है, पर कंप्यूटर असेंबल करने के लिए हमें ये भी तो बताना पड़ेगा कि एक कंप्यूटर बनाने में हमें कितना raw material चाहिए हो रहा है, है ना। तो अभी हम ये भी पहले इसमें डिफाइन करेंगे। इसके लिए हम जाएंगे इन्वेंट्री इन्फो पर और यहाँ से अपना एक स्टॉक आइटम क्रिएट करेंगे कंप्यूटर असेंबलिंग के नाम से। किस नाम से? कंप्यूटर असेंबलिंग। एंटर करते हुए नीचे आएंगे, अंडर में हम अपना रख देंगे इलेक्ट्रॉनिक्स, फिर पीस रखेंगे। अब जो आपके सामने ऑप्शन आ रहा है सेट कंपोनेंट्स BOM BOM, इसे आप यस करेंगे, एंटर करके आगे आएंगे। जैसे आप एंटर करके आएंगे, अभी आपसे पूछेगा कि आप क्या आइटम बना रहे हो, तो आप रखोगे कंप्यूटर। जैसे आप ये करोगे तो BOM नेम आएगा computer, components of computer assembling, unit of manufacture. ये कह रहा है आप कितने यूनिट के यहाँ पर डिटेल देना चाहते हो, तो हम कह रहे हैं कि हम यहाँ पर एक यूनिट की डिटेल देना चाहते हैं। कौन सी डिटेल? कि अभी Tally में ये भी तो उस Tally को बताना पड़ेगा ना कि एक कंप्यूटर में कितने कैबिनेट यूज हो रहे हैं, कितने सीपीयू, कितने हार्ड डिस्क। जब हम एक का बताएंगे तभी तो वो 20 और 25 का कैलकुलेट कर पाएगा। तो हम एक, एक पीस का बता देते हैं कि कैबिनेट यूज होगा एक, उसके बाद आगे आ जाएंगे सीपीयू हो जाएगा एक, उसके बाद अब हम आगे आ जाएंगे और यहाँ से मदरबोर्ड दे देंगे एक। ऐसे अब हम आगे आ जाएंगे और यहाँ से दे देंगे रैम, और फिर हम आ जाएंगे यहाँ से अब हम साटा केबल लेंगे दो। अभी कोई एक चीज छूट गई है तो वो कौन सी चीज हमारी छूट गई है? हार्ड डिस्क। अब हम हार्ड डिस्क ले लेंगे एक। तो हमने देखिए सारी चीजें अपनी डिफाइन कर दी। अब हम एंड ऑफ लिस्ट करते हुए इसे सेव कर देंगे। ठीक है, सेव कर देंगे, बाहर आ जाएंगे यहाँ से। और अब हमने raw material सारा अपना दे दिया है। ठीक, अब raw material देने के बाद में जितना कंप्यूटर हमारे असेंबल हो चुके हैं अब हम उनकी एंट्री कर लेते हैं। एंट्री करने के लिए हम आएंगे इन्वेंट्री वाउचर पर, यहाँ से जाएंगे स्टॉक जर्नल पर। जब आप स्टॉक जर्नल पर जाएंगे तो आपको यहाँ से दो वाउचर देखेंगे, मैन्युफैक्चर और स्टॉक जर्नल। आप यहाँ से मैन्युफैक्चर वाला वाउचर चूज करेंगे। नेम ऑफ प्रोडक्ट में आप अपना कंप्यूटर असेंबलिंग वाला जो भी आइटम बनाया था वो ले लेंगे। आपने कितनी क्वांटिटी अभी तक असेंबल कर ली वो क्वांटिटी आप यहाँ से दे देंगे। पहले तो आप डेट अगर चेंज करना चाहते हैं तो आप डेट चेंज कर सकते हैं 2 जून।
फिर मान लिया हम, मैंने कहा कि 50 में से मैंने 20 क्वांटिटी अपने असेंबल कर ली है, जैसे आप 20 देके एंटर करोगे तो 20 के हिसाब से ऑटोमेटिकली आपका सारा raw material दिखा देगा कि 20 कंप्यूटर परचेज करने में 20 कैबिनेट लगे हैं, एक कंप्यूटर की कॉस्ट थी 1200, इस हिसाब से टोटल 24,000 के आपके कैबिनेट इसमें यूज हुए। ऐसे मदरबोर्ड टोटल 20 यूज हुए हैं, सीपीयू 20 यूज हुए हैं, ठीक है, एक आपका सिंगल का भी रेट बता रहा है और टोटल मान लिया मदरबोर्ड का कितना खर्चा इसमें आया, सत्तर हजार रुपए के मदरबोर्ड टोटल 20 कंप्यूटर में लग गए। ऐसे देखिए साटा केबल, हार्ड डिस्क, सबकी डिटेल आपको यहाँ पर दिखा रहा है। इस तरीके से जब आप आगे आओगे तो आपको अब यहाँ पर दिखाएगा कि अगर आपका कोई स्क्रैप मटेरियल अगर आप वो देना चाहते हो तो आप वो भी दे सकते हो। अब आप इस तरीके से अगर देखोगे ना तो जितना raw material है उसके हिसाब से टोटल हमारा जो खर्चा आया है वो देखिए नीचे आपको दिख रहा है यहाँ पे इफेक्टिव कॉस्ट दो लाख बयालीस हजार दो सौ, ठीक है। आगे आप आओगे तो आपको देखिए यहाँ पर ये भी दिखेगा effective rate of primary item बारह हजार एक सौ दस। इसका मतलब ये है कि 20 कंप्यूटर बनाने में टोटल खर्चा दो लाख बयालीस हजार दो सौ आया और एक कंप्यूटर में टोटल खर्चा बारह हजार एक सौ दस आया है। मतलब ये raw material मिला के एक कंप्यूटर में टोटल बारह हजार एक सौ दस रुपए का खर्चा आया है। ये तो बात ठीक है, लेकिन अब जब आगे आओगे तो आपके सामने एक और ऑप्शन आएगा, टाइप ऑफ एडिशनल कॉस्ट। क्या इसके अलावा आपकी कोई और भी खर्चे हुए हैं, कुछ एडिशनल खर्चे भी हुए हैं? तो हाँ बिल्कुल हुए हैं। सिर्फ raw material से कोई आइटम मैन्युफैक्चर या असेंबल नहीं होता, लेबर चार्ज भी लगता है, इलेक्ट्रिसिटी चार्ज भी लगते हैं, ये सारी चीजें भी लगते हैं। तो हम ये सब इसमें जोड़ेंगे ताकि आगे चल के हमें लॉस ना हो। तो अब हम यहाँ से ऑल्ट के साथ सी प्रेस करते हुए अपने जो भी एडिशनल खर्चे हमारे हुए हैं उनकी हम लेजर क्रिएट करेंगे, लेबर चार्जेस अंडर ग्रुप रखेंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, और इसे हम सेव कर देंगे। अब लेबर चार्ज आपका परसेंटेज में लगा या वैल्यू में तो आप दे सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि पर कंप्यूटर असेंबल करने में मेरा छह परसेंट लेबर चार्ज गया है, ठीक है। तो आप परसेंट में छह देंगे, आप देखेंगे कि आपका टोटल लेबर चार्ज यहाँ पर आ गया है। और यहाँ पे देखिए जो अभी हमारी बारह हजार एक सौ दस पर कंप्यूटर की कॉस्ट आ रही थी वो अब आ रही है बारह हजार आठ सौ छत्तीस रुपए, इसकी कॉस्ट भी बढ़ गई है। एंटर करते हुए दूसरा भी आप बना सकते हैं, जैसे कि मैंने कहा कि मेरे, मेरा लगा है इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस। एंटर करते हुए इनडायरेक्ट एक्सपेंस में रखेंगे, इसे सेव करेंगे। और मैंने कहा इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस जो हमारे हैं, ये इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस आप लिख गया है, इसको एक बार हम पहले सही कर लेते हैं। कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करते हुए यहाँ से हम आएंगे और यहाँ पर इसको हम कर देंगे चार्जेस, तो हम इसे करेंगे यहाँ से चार्जर और इसे भी हम सेव कर देंगे। मान लीजिए मैंने कहा इलेक्ट्रिसिटी जो चार्जेस हैं वो डायरेक्ट वैल्यू में आए हैं, तो परसेंटेज के आगे एक बार फिर एंटर करेंगे और हम दे देंगे कि ये कंप्यूटर असेंबल करने में मेरा सात सौ रुपए इलेक्ट्रिसिटी चार्ज आया है। एंटर करेंगे तो आप देखेंगे इसकी कॉस्ट जो है वो बारह हजार आठ सौ इकहत्तर हो गई है, ठीक। अब हम इसे एंटर करते हुए सेव कर देंगे। तो एक कंप्यूटर को असेंबल करने में हमारी कॉस्ट आई है बारह हजार आठ सौ इकहत्तर, ये तो हम जान गए। एक बार फिर से हम अपना बैलेंस शीट पर जाके करंट एसेट्स चेक कर लेते हैं। तो करंट एसेट्स पर जाएंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर अब जो क्वांटिटी बची होगी वो अब कितने की बची होगी, तीस कंप्यूटर की, क्योंकि बीस तो हमने असेंबल कर लिए हैं, तीस कंप्यूटर का आपका जो raw material है वो बचा हुआ है, तो वही अब आपका क्लोजिंग स्टॉक दिखेगा।
ठीक है, अब बात आती है इसको सेल करके प्रॉफिट और लॉस देखने की। तो इसके लिए अब हम जाएँगे इन्वेंट्री वाउचर्स पर, एफ एट प्रेस करेंगे और यहाँ से डेट अपनी 2 जून रहने देंगे, रेफरेंस नंबर दे देंगे, किसको सेल कर रहे हैं, एक्स वाई जी इलेक्ट्रॉनिक डेटर्स को। एंटर करते हुए नीचे आएँगे, इन्हें उत्तर प्रदेश का ही रखेंगे, इन पर लगाएँगे CGST और SGST। गुड सेल्स लेंगे, इन्हें सेल कर देंगे कंप्यूटर असेंबलिंग। 20 पीस है, बीसों पीस सेल कर देते हैं। टोटल कॉस्ट आई थी हमारी बारह हजार आठ सौ इकहत्तर। अब हम अपना प्रॉफिट देखते हुए इसको सेल करेंगे सत्रह हजार में। एंटर करते हुए आगे आएँगे, टोटल के नीचे आएँगे, इन पर लगाएँगे CGST और SGST। आपने देखा कितनी जल्दी CGST और SGST तीस हजार छह सौ, तीस हजार छह सौ रुपए कट गए। तीन लाख चालीस हजार पे अठारह परसेंट के हिसाब से आपका टोटल CGST SGST लग गया है। अब इसे हम एंटर करते हुए सेव कर देंगे, ठीक है। अब, अब हम देखेंगे अपना प्रॉफिट और लॉस। इसके लिए प्रॉफिट एंड लॉस पर जाएँगे, ठीक है, और यहाँ से अब हम देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस। तो देखिए टोटल आपको पहले इधर दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है कि सेल्स अकाउंट में आपने तीन लाख चालीस हजार की टोटल सेल कर दी है, ठीक, और अभी आपका क्लोजिंग स्टॉक बचा है तीन लाख तिरसठ हजार तीन सौ रुपए का। ये वो है जो अभी हमारा तीस, अ, क्वांटिटी का जो raw material है। इस तरीके से आपका जो टोटल प्रॉफिट आया है वो है सत्तानवे हजार आठ सौ। क्या आया है? सत्तानवे हजार आठ सौ। तो ये पूरा ट्यूटोरियल था bills of material with GST. I hope आप लोग को पूरा प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया हो और आपको ये वीडियो उतनी ही अच्छी लगी हो जितना मुझे पढ़ाने में अच्छा लगा। इसी तरीके की और वीडियोज के लिए आप हमें सजेस्ट करते रहें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज कमेंट जरूर करें। मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट रहती है कि आप हमें कमेंट जरूर करें, क्योंकि आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत मैटर करता है। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको जैसा लगे, अच्छा बुरा, पर आप कमेंट जरूर करें। फिलहाल हम लोग मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then keep learning and exploring. Will see you soon. Have a nice day.